दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप quick point, organisational special day, MCQ day, news of the day, PYQs cover कर सकते हैं। आप मेरा टेलीग्राम चैनल सर्च करें Aman sir wifistudy, so that आपको PDF लिंक मिल सके। जैसे मेरी seven P M wifi study की जो क्लास होती है ना दोस्तों रैपिड फायर की, इसे आप जरूर देखिए। लाइव सेशन होता है टेलीग्राम चैनल पे, आपको लिंक मिल जाएगा विद PDF. चलिए तो आज के दिन की शुरुआत करते हैं। आज है 17 October, international day of eradication poverty. देखिए आप सभी जानते हैं जो पॉवर्टी है एक कर्स है सोसाइटी पर, जिससे लोग जो है अपनी बेसिक नीड भी अचीव नहीं कर पाते, तो इसको इरेडिकेट करना ज़रूरी है। इससे संबंधित थीम और डिटेल के क्वेश्चन मैं आपको ज़रूर कराऊंगा। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं आप सभी के सामने। ये जो पहला क्वेश्चन है, कौन सी कंपनी है जिसने हाल फिलहाल में ऑटोमेटेड फ्यूलिंग टेक्नोलॉजी जो है ओपन करी है यूफिल के नाम से। ये एक तरीके से सुविधा रहेगी लोगों के लिए। तो ये BPCL Bharat petroleum corporation limited के द्वारा जो है इसे लॉन्च किया गया। यूफिल का ये जो पूरा प्रोसेस है इसमें एक तरीके से स्विफ्ट, सिक्योर और स्मार्ट एक्सपीरियंस कस्टमर को मिल सकता है। अब ये कैसे स्विफ्ट, सिक्योर और स्मार्ट एक्सपीरियंस हो सकता है? स्विफ्ट इसलिए क्योंकि जैसे जब भी हम पेट्रोल या डीजल कुछ भी डलवाते हैं तो उसमें हमें ये चीज़ ऑब्जर्व करनी पड़ती है कि you should look at the zero की डिजिटल रीडिंग क्या है, ये सब चीज़ें चेक करनी पड़ती है। तो ये सब जो है एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है, इन सब चीज़ों का एलिमिनेट कर दिया जाएगा तो सर्विसेज हमारी फास्ट होने वाली हैं। दूसरा जो हमें पेमेंट करनी होती है तो पेमेंट अब जो है यूफिल के अंडर जो है जी पे, पेटीएम, फ़ोन पे, इन सबसे हो पाएगी। तो that will be secure and definitely smart experience जो है हमें मिलने वाला है। तो ये बहुत ही अच्छा टेक्नोलॉजी ट्रांसपेरेंसी जो है यूफिल के द्वारा एक्सपीरियंस कर सकते हैं लोग, ठीक है। और दूसरा एडिशनली एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जो पेमेंट अगर एडवांस में कर दिया और हमने उसे यूटिलाइज नहीं करा तो उसका इमीडिएट रिफंड हो पाएगा इस यूफिल, ठीक है, सर्विसेज के थ्रू। और ये 65 सिटीज़ हैं पूरे इंडिया में जहाँ पर इसे लॉन्च तक कर दिया गया है। रेस्ट ऑफ द पार्ट जो भी है वहाँ पे भी जो BPCL जो है इसे लॉन्च कर देगा। अच्छा है, अच्छी सर्विस है। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आज जितने भी आप सुबह छः बजे World Affairs का वीडियो देख सकते हैं वीडियो सेक्शन में, ठीक है। आज का क्वेश्चन दूसरा देखिए, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021, इंडिया का रैंक क्या रहा 101। इससे पहले जो है इंडिया का रैंक थोड़ा सा कम था, अब और ज़्यादा बुरे हाल हो चुके हैं कह सकते हैं हम। देखिए जो 2021 का इंडिया का रैंक है वो है 101 आउट ऑफ 116 कंट्रीज। तो हमारे मतलब हम कह सकते हैं कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हमारी कंडीशन बहुत ही बुरी है, जिसमें हमारा रिपोर्ट के अकॉर्डिंग स्कोर 27.5 है, ठीक है। Facing a level of hunger that is at serious level, हम उस लेवल पे हैं कि हंगर हमारे लिए सीरियस इशू है इस समय। इससे पहले जो लास्ट ईयर का था ना उसमें 94 हमारी रैंक थी 107 कंट्रीज़ में। तो अब हम देख सकते हैं कि उस समय भी जो थ्रेट था वो एक तरीके से थ्रेट, सीरियस थ्रेट था जो हमारे देश में था फूड के अकॉर्डिंग। अगर इस बार का हम रैंक देखें तो हमारा रैंक इवन पाकिस्तान से पीछे है, 92 पाकिस्तान का, बांग्लादेश का 76, नेपाल का 76। तो मतलब हम कह सकते हैं कि ये इंडिया का रैंक बहुत बुरा है इस बार भी। और इससे ये भी अंदेशा होता है कि जो हम और बाकी 47 कंट्री जिनकी रैंक बहुत बेकार है, तो they will not be able to reach reach even the lower level hunger by 2030। तो ये थोड़ा दिक्कत की बात है, तो we should focus on this. अभी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और ये सब चीज़ें हैं, इन सब का भी मैं एक क्वेश्चन कराऊंगा, उससे भी आपको पता चलेगा। ये ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट देता कौन है, तो वेल्ट हंगर लाइफ और कंसर्न वाइड जो है ये दोनों देते हैं मिलके। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मे भी आ जाए इसके ऊपर क्वेश्चन, ठीक है। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, माई पार्किंग्स ये एक ऐप है, कौन सा म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन इसे लॉन्च किया है, तो साउथ दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन। सुविधा है एक तरीके से। देखिए जब हम दिल्ली जैसे बड़े शहरों में होते हैं तो हमें पार्किंग के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, या फिर और भी बहुत सारे शहर हैं, इधर साउथ दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन ने ओपन किया तो मैं दिल्ली का एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ठीक है। माई पार्किंग ऐप से क्या होगा कि लोग अब इस ऐप के थ्रू जो है, जो इसकी टेक्नोलॉजी है, आईओटी टेक्नोलॉजी एबल ये जो ऐप है, ठीक है, इसके थ्रू हम अपना पार्किंग पहले से ही इसे फिक्स कर सकते हैं, इसे जो है, ठीक है, स्मूथन रहेगा प्रोसेस, एक तरीके से हम बुकिंग कर सकते हैं पार्किंग की, तो वो डेफिनेटली स्लॉट अवेलेबल होगा, है ना। और दूसरा इंपॉर्टेंट है कि हमें ज़्यादा इससे पॉल्यूशन होता है, क्योंकि आधा से ज़्यादा समय तो जो है पार्किंग ढूंढने में लग जाता है, उससे भी पॉल्यूशन क्रिएट होता है, पॉल्यूशन को कम करेगा, ठीक है। द मेन ऑब्जेक्ट क्या है इसका, reduce the pollution by minimising the time spend in searching the parking spot. तो ये है। अब ये <coughs> बनाए किसके है, तो बनाए किसके द्वारा, broadcast engineering consultant India limited है और साउथ दिल्ली म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, इन दोनों के साथ मिलके जो है बनाया गया। डेफिनेटली एक डिजिटल शुरुआत है पार्किंग, ठीक है, कंसेप्ट में। चलिए एक और देखिए, एक और क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। हाल फिलहाल में न्यू ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए एक इंडियन वेरेबल ब्रांड फायर बोल्ट के, तो विराट कोहली जी को बनाया गया। ये प्रसिद्ध इंडियन कैप्टन, ठीक है, जो विराट कोहली जी हैं, इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। इससे पहले फायर बोल्ट ने विकी कौशल जो फेमस एक्टर हैं, ठीक है, तो सर्जिकल स्ट्राइक आपने देखा होगा, तो उनसे संबंधित ये जो एक्टर है इनको भी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। फायर बोल्ट सिंपल सा है, फायर बोल्ट जो है एक तरीके से वेरेबल गेमिंग्स और ऑडियो ब्रांड है, जिसमें स्मार्ट वॉच, ब्लूटूथ, एयरफोन ये सब जो है ये सेल करते हैं। तो डेफिनेटली इस ब्रांड का फ़ायदा होगा, ठीक है, ऐसे बड़े चेहरे को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाने से। देखिए हाल फिलहाल में इंडियन बैंक एसोसिएशन जो है उनके चेयरमैन कौन बनाए गए, तो ए के गोयल जी बनाए गए। देखिए ए के गोयल जी कौन है, तो ये यूको बैंक के चीफ रहे ए के गोयल जी, अब इनको जो है चेयरमैन बनाया गया आईबी का, ठीक है, आईबीए, ठीक है, मतलब इंडियन बैंक एसोसिएशन का जो चेयरमैन बनाया गया ए के गोयल जी को बनाया, जो कि यूको बैंक के चीफ थे पहले, ठीक है। तो ये अपॉइंटमेंट हुई है 21-22 के लिए, और ये इन्होंने सक्सीड किसे किया है, राजकिरण राय जी को सक्सीड किया है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है कि आईबी के हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इंडियन बैंक इंडियन बैंक जो है इसके हेडक्वार्टर मुंबई में है। जो भी ऐसे बैंक जिनके नाम के आगे इंडियन लगता है they are most probably in Mumbai, और जिनके नाम के पीछे लगता है they are most probably in Chennai. चलिए तो देखते हैं एक और क्वेश्चन, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम। मैंने आपको कल बताया था कि मैं थीम हमेशा जिस दिन होता है उससे अगले दिन थीम और पूरा डिटेल पढ़ाता हूँ। तो देखिए आज का question, world food programme theme क्या है, तो save food now for the healthy tomorrow, ठीक है। मैंने आपको कल डिटेल फॉर्म में बता दिया था वैसे थोड़ा बहुत कि 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे ऑब्जर्व किया जाता है। It's a initiative from food and agriculture organisation जिसके हेडक्वार्टर, ठीक है, यूनाइटेड नेशन का है, जिसके हेडक्वार्टर रोम इटली, रोम इटली में है डेफिनेटली। और ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि इसका थीम क्या है, तो save food now for the healthy tomorrow है। डेफिनेटली इसमें जितने भी इंडिविजुअल्स हैं जो कि हंगर को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं उन सभी को प्रमोट किया जा रहा है, ठीक है। हंगर फ्री वर्ल्ड चाहिए ऑल ओवर द वर्ल्ड, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा सकता है। इसमें थीम को मैं बताना चाहूँगा, बस यही इंपॉर्टेंट था। चलिए, हाल फिलहाल में इंडिया का सबसे पहला Atal community innovation centre launch किया गया राजस्थान के कौन से शहर में? पहला है भारत का, तो जयपुर में, ठीक है। जयपुर में भारत का सबसे पहला जो है Atal community innovation centre launch किया गया है। ये एग्जैक्टली इनोग्रेट किया विवेकानंद ग्लोबल यूनिवर्सिटी जो जयपुर में है वहाँ पर, ठीक है। और जो श्री ओंकार बगारिया सीईओ जो है इस यूनिवर्सिटी के, उनको एज अ गेस्ट, ठीक है, ग्रेटेड, मतलब इन्होंने जितने भी गेस्ट आए थे, गेस्ट कौन थे देख लेते हैं, ठीक है। डॉक्टर जो चिंतन वैष्णव हैं, director all Atal innovation mission के, और नीति आयोग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इन सभी को इन्होंने, ठीक है, रिसीव किया। डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। देखिए भारत का ये पहला जो ये बनाया गया सेंटर, ये डेफिनेटली अटल इनोवेशन मिशन को प्रमोट करने के लिए बनाया गया नीति आयोग के द्वारा। तो इसका एम क्या रहेगा कि जितने भी न्यू आइडियाज़ हैं, अटल इनोवेशन किस लिए बनाया गया था कि जितने भी बड़े आइडियाज़ हैं उनको, ठीक है, यूटिलाइज़ किया जाए हमारी सोसाइटी को ट्रांसफॉर्म करने के लिए। तो अब ये एक बड़ा इनिशिएटिव रहेगा, ठीक है, एक सेंटर बनाना स्पेसिफिकली। चलिए, पहला विश्वकर्मा वाटिका हुनर हाट में जो है बनाया गया। देखिए ये सेटअप किया गया किस लोकेशन पे, रामपुर, रामपुर यूपी में है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है उत्तर प्रदेश में ये फर्स्ट विश्वकर्मा वाटिका जो है हुनर हाट रामपुर उत्तर प्रदेश में ऑर्गेनाइज किया गया 16 अक्टूबर से 25 अक्टूबर के बीच में। डेफिनेटली आप सभी जानते हैं विश्वकर्मा जो हैं वो गॉड ऑफ आर्किटेक्ट कहलाए जाते हैं। तो ये जो हुनर हाट बनाया गया है ये एक तरीके से प्रमोट करेगा हमारी ग्लोरियस लीगेसी को, जिसमें हम बहुत सारे आर्टिशन क्राफ्टमैन हमारे इंडिया में रहे हैं, स्किल्ड वर्कर्स जो है हमारे देश में बहुत सारे हैं, ठीक है। तो ये inaugurate union ministry of education and skill department और एंटरप्रेन्योर के द्वारा किया गया, ये श्री ठीक है धर्मेंद्र प्रधान जी के द्वारा। इंपॉर्टेंट है, इसमें जितने भी इनिशिएटिव हैं प्रमोट किए जाएंगे आर्टिफिशियल समिट्स। चलिए देखिए एक और क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया की कौन सी कंपनी है जिसको वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2021 में, ठीक है, टॉप पे रहे हैं, मतलब इंडिया से टॉप पे रहे हैं, ऑल ओवर सैमसंग टॉप पे रहा है। बताइएगा इंडिया की कौन सी कंपनी है, तो रिलायंस इंडस्ट्री है। तो क्वेश्चन आ सकता है, पहली बात तो ये रिपोर्ट किसके द्वारा दी जाती है, वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर 2021 रिपोर्ट जो है फोर्ब्स के द्वारा प्रिपेयर की जाती है in in partnership with one company जो है स्टेटिस्टिया, ठीक है, ये कंपनी का नाम है और फोर्ब्स दोनों मिलके रिपोर्ट देते हैं। अब इस रिपोर्ट के अनुसार ग्लोबली जो South Korean company Samsung Electronics है, इसने टॉप किया है globally, all over the world कहा जाए, ठीक है। उसके बाद यूएस जाइंट आईबीएम, उसके बाद Microsoft, Amazon, Apple, Alphabet, Dell technology, ये सब है। लेकिन जब इसी में इंडिया का पूछा जाए तो इंडिया के सबसे टॉप पे रहे रिलायंस इंडस्ट्री, जो कि ऑल ओवर द वर्ल्ड 52nd पे रही। उसके बाद इंडिया की जितनी भी रैंकिंग है टॉप 10 सारे लिखे हों, ICICI, HDFC, HCL, SBI, Reliance Turbo, Bajaj, Axis, Indian Bank और ONGC, ये सब जो हैं लिस्ट में रहे हैं ग्लोबली। तो इम्पोर्टेंट है, इसमें 750 ग्लोबल कॉर्पोरेट्स को रैंक किया गया था, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा सकता है। रैंकिंग अब होती कैसे है, इसमें क्या किया जाता है कि अराउंड इतने सभी जितने भी एम्प्लॉयर्स रहे हैं, जो परमानेंट वर्कर्स हैं, पार्ट टाइम वर्कर्स हैं, उन सबसे भी जो है सवाल पूछे गए, ठीक है, और पूरा एक डाटा बनाया गया कि कैसा जो है एम्प्लॉयर्स, ठीक है, रेट दिया गया, उसके रेटिंग के अकॉर्डिंग जो है पूरी रैंकिंग को बनाया गया है। आज का क्विक पॉइंट देखिए, तेजस्विनी इनिशिएटिव जो है कौन सी पुलिस ने स्टार्ट किया है, किस स्टेट की पुलिस ने, दिल्ली पुलिस ने स्टार्ट किया है, ठीक है। रिसेंटली कौन सी कंट्री ने लॉन्च किया फर्स्ट सोलर एक्सप्लोरेशन सैटेलाइट, तो चाइना के द्वारा। हाल फिलहाल में कौन सा हाइड्रो प्रोजेक्ट है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है जो केरला सरकार के द्वारा कैंसिल किया गया, तो अधरपल्ले जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है इसे कैंसिल किया गया। कल मैंने एक सवाल पूछा था, ठीक है, तीन कातिया सिस्टम कौन सी मूवमेंट से संबंधित है, तो अमित जो जयश्वर हैं उनके द्वारा बहुत बेहतरीन डिटेल फॉर्म में आंसर दिया गया, रीज़न क्या रहा, इंट्रोड्यूस किसने किया, सब कुछ। तो आंसर है चंपारण सत्याग्रह, महात्मा गांधी जी के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था ये सत्याग्रह भी। तो आज का सवाल देखिए 2018 SSC CHSL में आया है, ह्यूमन बॉडी का कौन सा पार्ट अफेक्ट होता है एक बीमारी से जिसका नाम है ऑस्टियोपोरोसिस, तो कौन सा पार्ट इफेक्ट होता है और बाकी सभी पार्ट्स जो है किससे इफेक्ट होते हैं ये भी बताइएगा, डिटेल फॉर्म में बताइए। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, थोड़ा आपको PDF लिंक मिल सके। जैसे आपकी wifistudy की फ्री क्लास 7 बजे की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, 200 रैपिड फायर करने के लिए आपके लिए यूटिलाइज करिए इसको, ठीक है। और Unacademy की फ्री क्लासेस जो है आपके लिए 10 AM पर होती हैं। आप मेरा प्रोफाइल फॉलो कर सकते हैं अमनदीप शर्मा, और जो कोर्सेज अवेलेबल हैं, देखिए जब आप कोर्सेज पढ़ते हैं तो आप डिटेल फॉर्म में कोर्सेज पढ़ते हैं। मैंने आपको एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक लगा के दिया है, ये न्यू बैचेस का लिंक है। अगर आप अभी थ्योरी पढ़ेंगे तब आपका सिलेक्शन ज़्यादा इजी रहेगा, है ना। तो इट ऑल डिपेंड्स कि आप कौन सा कंटेंट चाहते हैं। आप विजुअली कंटेंट रिच PDF से पढ़ना चाहते हैं, अच्छे से पढ़ना चाहते हैं डिटेल फॉर्म में थ्योरी में, तो आप प्लस कोर्स एक्सेस करें और प्लस कोर्सेज में आप किसी भी बैच में जुड़े। एग्जाम्पल दे देता हूँ मैं आपको, जैसे SSC का सब्सक्रिप्शन जो आप लेते हैं तो आप गोल सिलेक्ट करने से पहले, जैसे आपने SSC गोल सिलेक्ट करा, रेफर कोड पहले लाइव अमन लगाएं इधर। ये रेफर कोड से क्या होगा कि जो आपकी फ़ीस है वो कम हो जाएगी, आपको ये फ़ीस नहीं देनी, ये फ़ीस देनी है, और इसी फीस में सारे टीचर, सारे सब्जेक्ट, सारे एग्जाम, सब कुछ आपका कवर होगा। अनलिमिटेड सब्सक्रिप्शन रहता है, ठीक है। रेफर कोड लाइव अमन लगाने से ये ऐसा पॉसिबल होगा। और 24 मंथ में आपको 8 मंथ एक्स्ट्रा मिल रहा है तो आप 24 मंथ सेलेक्ट करें, और जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी लीजिए क्योंकि लिमिटेड ऑफर्स होते हैं हमेशा। तो आप रेफर कोड यूज़ करें लाइव अमन, और लिंक में जो डिस्क्रिप्शन दे रख, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक प्रोवाइड किया है उसको आप ओपन करके यूटिलाइज़ करें, ठीक है। Thanks a lot. Session को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।